हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सुनील और एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं अपने इस YouTube चैनल पर। दोस्तों, आज का यह वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने वीडियोस में कार्ड का यूज कर सकते हैं। जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं, इस तरह से कार्ड आता है आपके वीडियोस पर, YouTube वीडियोस पर, तो आपके कार्ड पर क्लिक करके आपके वीडियोस को वॉच किया जाता है, जिससे आपके वीडियोस पर व्यूज भी बढ़ने के चांसेस बहुत अधिक होते हैं और जब व्यू बढ़ता है तो आपके चैनल पर सब्सक्राइबर्स भी बढ़ने के चांसेस बहुत अधिक होते हैं। तो वीडियो पूरा लास्ट तक देखते रहिए, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको सारा कुछ एक्सप्लेन करने वाला हूं। तो चलिए आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है और क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद यहाँ पर आप सर्च बार में टाइप करेंगे YouTube और यहाँ पर YouTube सर्च करने के बाद आपके सामने जो फर्स्ट रिज़ल्ट आएगा यहाँ पर www.youtube.com, इस लिंक पर आपको एक बार क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा। इस पेज में आपको यहाँ पर राइट कॉर्नर में यहाँ पर देखने को मिलेगा आपके YouTube चैनल का लोगो। इस लोगो पर क्लिक करने के बाद आप योर चैनल के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करते ही आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा। यह कुछ इस तरह से दिखेगा। यहाँ पर आपको कस्टमाइज चैनल के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे और आपके सामने फिर से एक नया पेज होगा ओपन। यहाँ पर आपको वीडियो मैनेजर का ऑप्शन मिलेगा। इस वीडियो मैनेजर के ऑप्शन को सिलेक्ट करना है और उसके बाद आपके सामने जो भी आपके चैनल पर वीडियोस हैं वो सारा वीडियोस शो करेगा। अब इनमें से आप जिस वीडियो में कार्ड ऐड करना चाहते हैं उस वीडियो के पेंसिल ऑप्शन पर आप सिलेक्ट करेंगे। चलिए मैं इसका पेंसिल ऑप्शन पर क्लिक किया और इस वीडियो में मैं कार्ड ऐड करना चाहता हूँ, i button ऐड करना चाहता हूँ। तो अब क्या करेंगे, आपको यहाँ पर देखिए कार्ड का ऑप्शन मिलेगा, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने इस तरह से कुछ पॉपअप बॉक्स खुलेगा। इसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं वीडियोस, प्लेलिस्ट, चैनल और लिंक। इस तरह से आप इन सबको ऐड कर सकते हैं। चलिए मैं वीडियोस पर क्लिक करता हूं और कोई भी एक वीडियो ऐड करता हूं कार्ड के रूप में। तो इसे सेलेक्ट किया और यहां पर आप देख सकते हैं i button में यहां पर शो करने लगा। अब आप देख सकते हैं कि ये जो है वीडियो के स्टार्टिंग में ही है। आप इसे ड्रैग ड्रॉप कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर आप देख सकते हैं इसको भर सकते हैं, ये ऑप्शनल है, नीचे अगर कुछ नहीं डालेंगे फिर भी चलेगा। अब आपको और कार्ड ऐड करना है तो यहाँ पर क्लिक करेंगे और कोई भी एक ठो सिलेक्ट कर सकते हैं, वीडियो, प्लेलिस्ट, चैनल, लिंक। तो चलिए मैं वीडियो और ऐड करना चाहता हूँ एक ठो, तो ये वाला वीडियो को भी मैं सिलेक्ट किया। अब आप देख सकते हैं दोनों कार्ड एक ही टाइम पर शो करेगा। तो इसे हम ड्रैग ड्रॉप यहाँ से कर लेंगे थोड़ा सा। तो इस तरह से आप इसे ड्रैग कर सकते हैं कहीं पर भी और उसी जगह पर उसी टाइमिंग पर ये कार्ड आपके वीडियोज़ में शो होगा जब आप वीडियो को प्ले करेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर टाइमिंग जो है चेंज हो गया है। यहाँ पर भी थोड़ा सा हमने चेंज किया और यहाँ पर देख सकते हैं टाइमिंग चेंज हो गया है।
अब चलिए हम इसको यहीं रहने देते हैं और भी कार्ड ऐड करते हैं। चलिए इस बार मैं प्लेलिस्ट आपको ऐड करके दिखाता हूँ। तो प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे और क्लिक करते ही आपके सामने प्लेलिस्ट सारा ओपन हो जाएगा जो आपने अपने चैनल पर बना के रखा है। कोई भी एक प्लेलिस्ट को आप सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर मैं ये वाला प्लेलिस्ट सेलेक्ट किया और यहाँ पर आप देख सकते हैं i button में मेरा प्लेलिस्ट शो हो गया है और इसका टाइमिंग स्टार्टिंग में इसको ड्रैग करके हम यहाँ पर ले आते हैं। अब इस तरह से आप कोई भी कार्ड ऐड कर सकते हैं। आप इसमें मैक्सिमम पाँच कार्ड ऐड कर सकते हैं। अभी हमने तीन कार्ड ऐड कर लिया है। चलिए और एक करता हूँ वीडियो को और मान लो कि मैं ये वाला वीडियो एक सिलेक्ट कर लेता हूँ। ये हमारा चार कार्ड ऐड हो चुका है। इसे हम ड्रैग करके इधर कर लेते हैं और आप देख सकते हैं यहाँ पर चार कार्ड शो कर रहा है। अब एक और वीडियो ऐड करते हैं और टोटल पाँच कार्ड हम ऐड कर सकते हैं मैक्सिमम और वो पूरा कंप्लीट कर लेते हैं। ये पांचों कार्ड इसे ड्रैग करके यहाँ पर ले आते हैं और इसी टाइमिंग पर जो यहाँ पर शो कर रहे हैं इसी टाइमिंग पर ये कार्ड शो होंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे कार्ड लग चुके हैं हमारे वीडियोस पर। अब अगर आप यहाँ पर कार्ड के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर और कार्ड ऐड करने का ऑप्शन नहीं आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो कि लिखा हुआ है फाइव कार्ड मैक्सिमम हम लोग ऐड कर सकते हैं अपने किसी भी वीडियोस में। तो अब क्या करना है, आपको सिंपली यहाँ पर सेव के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जब आप सारे कार्ड लगा लेंगे तो सेव पर क्लिक करेंगे और आपके वीडियोस में कार्ड ऐड हो जाएंगे। अब मैं आपको प्रैक्टिकली इसे प्ले करके दिखाऊंगा अपने वीडियोस को, जिससे आपको पता चलेगा कि हमारे वीडियोस में सक्सेसफुली कार्ड लग चुके हैं, i button लग चुका है। तो यहाँ पर देख सकते हैं i button का ऑप्शन दिख रहा है। आप चाहें तो इसे क्लिक करके सारे वीडियोस जो भी हमने ऐड किए हैं वो यहाँ से डायरेक्टली देख सकते हैं। और अगर आप कार्ड पर क्लिक नहीं करते हैं, i button पर क्लिक नहीं करते हैं, तो ये जो टाइमिंग हमने सेट किया है उसी टाइमिंग के आधार पर यहाँ पर हमारे कार्ड शो होंगे। चलिए अब हम मान लेते हैं कि हमारा जो कार्ड है लगभग एक मिनट पैंतालीस सेकेंड में है, तो एक मिनट बयालीस सेकेंड में हमने सेट किया। और अब आप देख सकते हैं हमारे यहाँ पर वीडियोस में कार्ड शो हो गया है और ये ज़्यादा नहीं, सिर्फ तीन चार सेकेंड के लिए रहता है, इसके बाद इस तरह से चला जाएगा। और इसी प्रकार हमारा जो हर कार्ड है वो टाइम टाइम पर आता रहेगा जिस टाइमिंग पर हमने सेट किया है। और इसी तरह हमारे वीडियोस में टाइम टाइम पर ये जो कार्ड हैं वो शो होते रहेंगे। उम्मीद है कि आपको ये सारे स्टेप्स समझ में आए होंगे। अभी के लिए इस वीडियो में बस इतना ही।
दोस्तों मुझे पूरा उम्मीद है कि आपको यह वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करके लेटेस्ट वीडियो से अपडेट रहने के लिए नोटिफिकेशन आइकन को जरूर दबाइए। वीडियो पूरा लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर से मिलते हैं किसी नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए Jai Hind, Jai Bharat.